हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं यूटूब चैनल और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले यूपी कैटिट के बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में उसकी जो लास्ट डेट हैं अप्लिकेशन डेट हैं फीज सम्मिट करने की डेट है दोस्तों जो ओफिस्यल वेब साइ है जो फीज स्ट्रक्चर है जो फीज जो आपकी पड़ेगी फॉर्म फिल करने के लिए जो जो कोशन विपर का फॉर्मेट है उन सब के बारे में दोस्तों हम इस वीडियो में बात करेंगे सो स्वागत आपका मारे यूटूब चैनल में और चलिए वाला वीडियो स्टार् तो उत्तर प्रदेश कंबाइन डिगरी कल्चर एंड टेकनलोजी इंट्रेंस टेस्ट इसका फुल फॉर्म होता है ओफिसियल वेबसाइट आपके स्क्रीन पे दिख रही है आप वहां से जाके इन दोनों को गूगल पे टाइप करके विजिट कर सकते हैं हमारे आप यहाँ पे मिल रहा है आपको अप्लाई करने के लिए तो आप जल्द ही ध्यान से अप्लाई कर दीजेगा दोस्तों और अप्लाई करने के बाद में जब आप अपना रिजिस्टेशन कंप्लीट कर लेंगे फॉर्म फिल कर लेंगे फिल करने के बाद में दोस्तों फीस submit करें अगर अब हम fees की बात करें यहां पे तो 1250 रुपए OBC और Journal के लिए पढ़ेगा SCST के लिए दोस्तों आपको 1050 रुपए की fees form की जो है वो रखी गई है अगर हम question paper के format की दोस्तों यहां पे बात करें agriculture subject के लिए अगर आप other subject के लिए देखना चाहते हैं जिन्होंने enter किसी और subject से पास किया है उनके लिए नीचे description में PDF की link दी गई है वो आप visit करके या download करके देख सकते हैं यह आप वीडियो पॉस करके agriculture का format जो है हमारा देख सकते हैं अगर हम exam date की information की बात करते हैं यहां पे तो exam की जो date है दोस्तों वो रहेगी आपकी जो 14th of May है इसमें आपका exam रहेगा मई में exam होगा 14 मई को ठीक है यहां पे आपको जो time रहेगा वो 9 बज़े से 12 बज़े तक कर रहेगा 3 गंटे का आपको time जो है admit card आप कब से डाउनलोड कर पाएंगे तो admit card आप form apply करने के बाद fee submit करने के बाद पूरी परक्रिया करने के बाद में अप 1 मई 2020 से admit card वे उनकी official website पे अपनी details इंटर करके login करके अपना ID registration वाली details वाप करेंगे यह सब आपको हमारी नई वीडियो में देखने के लिए मिल जाएगा यह सब आपको कैसे करना कोई चिंता करने वाली दोस्तों बात नहीं है हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए आप bell icon को प्रेस करिए नई वीडियो बहुत जलती देखने के मिल जाएगी वहां से आप पूरी information देख पाएंगे बहुत ही आसान तरीके से अगर हम इसके fees की बात करें ब्यस्ची करने में यूपी केटिट के तुरू आपका कितना पैसा जाएगा तो 50,000 रुपे पर एगर दोस्तों पढ़ना पड़ेगा ठीक है जो कि BSC 4 साल की होते है एक रिकल्चर की दोस्तों तो 4 बार अगर आप 50,000 रुपे जमा करते हैं तो हो जाएंगे 2,000,000 रुपे 2,000,000 रुपे में आपकी पूरी BSC यूपी केटिट के थुरू कम्प्लीट हो जाएगी अगर रिजल्ट की बात करें दोस्तों इंट्रेंज का रिजल्ट जो है वो होएगा 31 मई 2020 को ओफिसियल वेबसाइट पे तो ये वीडियो दोस्तों यहीं पर समाप्त हो जाता है हमारे नए वीडियो का इंतजार करें तब तक के लिए धन्यवाद